आज एक न्यू वीडियो के साथ स्टूडेंट्स मैं हाजिर हूँ। हम लोग 6 का न्यू काउंटडाउन पढ़ रहे थे और आज हम इसकी एक्सरसाइज करेंगे वेन डायग्राम। ठीक है, आज मैं आपको बताऊंगी कि वेन डायग्राम आपने ड्रॉ किस तरह करनी है और किस तरह से इसमें वैल्यूज़ प्लेस करनी है, क्योंकि वेन डायग्राम एक ऐसी चीज़ है जो काफ़ी स्टूडेंट्स को नहीं आती होती। अच्छा, हाँ जी, exercise 1c है, draw a Venn diagram for the following sets. ये आपके पास डिफरेंट सेट्स हैं, आपने इनकी वेन डायग्राम ड्रॉ करनी है। तो चलिए मैं आपको आज बताती हूँ कि किस किस तरह से आपने ये ड्रॉ करनी है। ठीक है, एक्सरसाइज है 1c। ठीक है, इसका क्वेश्चन नंबर हम 1 करेंगे सबसे पहले। ठीक है, इस 1 का पार्ट ए है, names of 5 boys starting with A। ठीक है, और सेकेंडली उन्होंने कहा है कि names of 5 girls starting with S। हाँ जी, अब आप लोग को ये समझ नहीं आ रही होगी कि वेन डायग्राम कैसे बनानी है। सबसे पहले आपने एक बॉक्स बनाना है। ठीक है, इस बॉक्स में आपने डिफरेंट जो से हैं, पहले हम बॉयज़ का बना लेते हैं। पहले हम बॉयज़ के नेम्स लिखेंगे, अली, हसन, अहमद, आहद, ठीक है, आयान, और क्या लिखें, खुर्रम, तारिक। ठीक है, उन्होंने कहा था 5 नेम्स जो ए से स्टार्ट होते हैं, 1 2 3 4 हो गए ए से। अब हम अफजल हमने लिख लिया। वेन डायग्राम हमेशा याद रखिए, जो सा सर्कल होता है ये वेन डायग्राम होती है, जो सा सर्कल होता है हमेशा ये वेन डायग्राम में यूज़ होता है। अब इस सर्कल के अंदर आपने उन स्टूडेंट्स के नेम्स लिखने हैं जो कि ए से स्टार्ट हो रहे हैं, जैसे अहमद, Ali, Ahad, Ayan and Afzal. ये होगी बॉयज़ की वेन डायग्राम कंप्लीट। अब हम लोग के पास आ जाएगी गर्ल्स की वेन डायग्राम। सबसे पहले एक सर्कल बना लेते हैं। गर्ल्स में उन्होंने एस से कहा है, सानिया, हिना, फरा, सोबिया, डबल ज़ारा, फातिमा, 2 3 4 5 6, सना। ऐसे अभी तक 2 नेम्स हुए हैं। सदफ, सोबिया हो गया, सोनिया, सोनिया, 1 2 3 4, 4 हो गए। ऐसे एक और नेम हमें चाहिए होगा। ऐसे एक नेम सोचें आप लोग भी, मैं भी सोच रही हूँ। ऐसे नेम सारा, सारा। अब जो सी गर्ल्स हैं उन जिनके नेम एस से स्टार्ट हो रहे हैं, आपने उन्हीं के नेम अंदर लिखने हैं। सानिया, सदफ, सोबिया, सोनिया, सारा। ठीक है, ये हमारा क्वेश्चन हो गया सॉल्व। अच्छा, अब ये तो नहीं है कि इसके एक ही पार्ट है, मैं आपको इस क्वेश्चन के बाकी पार्ट भी दिखा देती हूँ कि ये कितने पार्ट्स हैं। नंबर 1 हो गया, ये वाला भी मैंने आपको सॉल्व करके बताया। Students in your class who live in flat and those who live in houses, same इसी तरह ही है। चलिए मैं आपको करके भी दिखा देती हूँ कि ये वाला क्वेश्चन कैसे सॉल्व होना है। ठीक है, हम एक्सरसाइज वही है, हम लोग अब वहीं से ही कंटिन्यू कर रहे हैं कि नंबर पार्ट 2 है exercise 1c का। अच्छा, students in your class who live in flats and those who live in houses. सबसे पहले बिल्कुल उसी तरह का आपने एक बॉक्स बनाना है, अंदर एक सर्कल जो कि वेन डायग्राम का होगा। ठीक है, अली, फातिमा, सना, ठीक है, आप और लिख दें हसन, तारे। ठीक है, उसके बाद एक और बनाएं ब्लॉक, इसमें भी कुछ स्टूडेंट्स के नेम्स लिख दें, यही वाले, ये चेंज भी लिख सकते हैं, आलियान, हीना, Zara, Sobia, Faria, Kainat, ठीक है। अब हमने इधर लिखना है लिव इन हाउसेज और इधर हम लोग लिखेंगे लिव इन फ्लैट्स। अच्छा, अब हमें तो पता है ना कि कितने स्टूडेंट्स जो से हैं हाउसेज में रह रहे हैं और कितने स्टूडेंट्स फ्लैट्स में रह रहे हैं, ठीक है। तो ये करने के लिए अब एक अली है जो फ्लैट हाउस में रह रहे हैं, एक तारिक है और एक सना। और फ्लैट में कौन रह रहा है? सोबिया रह रही है, फारिया और ज़ारा। अच्छा, अभी एक तो फार्मूला ये है कि आप इस तरह से करें, दूसरा ये कि आपने ये तो बनाना होगा, लेकिन इसमें और स्टेप क्या ऐड मैं कर दूंगी या आप लोग कर देंगे कि आप लोग इससे पहले एक टेबल बनाएं, ठीक है। टेबल बना के उसमें इन स्टूडेंट्स के नेम्स लिखें, हाउसेस और फ्लैट्स, और फिर आगे नेम लिख दें कि फ्लैट्स में ये रहते हैं, हाउसेस में ये रहते हैं, फिर डिफरेंट बना के और ये लिख दें। अब आपकी मर्ज़ी है, ठीक है। मैंने सिर्फ ये सॉल्व करके बताना था, वो मैं आपको बता चुकी हूँ। अच्छा, इसका नेक्स्ट क्वेश्चन है animal that eat plant and animal that eat meat. अच्छा, मेरे ख्याल से अब मुझे और कराने की ज़रूरत नहीं है, सारों में ऐसी ही वेन डायग्राम्स बनेंगी। आपने ईट प्लांट्स और ईट मीट, ठीक है। <coughs> सबसे पहले जो सा टेबल वाला मैं आपको फॉर्मूला कह रही हूँ, आप टेबल ऐसे बना लें, ईट प्लांट्स ईट मीट, ठीक है। इधर आप एनिमल्स के नेम लिखें जो प्लांट्स खाते हैं, इधर उनके नेम लिखें जो मीट खाते हैं, ठीक है। जब आप ये नेम्स लिख लेंगे तो आपके लिए ये इजी होगा कि वेन डायग्राम में आपको पता होगा कि कौन से नेम्स बाहर आएंगे कौन से अंदर आएंगे, ठीक है। अब जैसे मैं सिर्फ ये इतने सारे नेम्स नहीं लिखूंगी, प्लांट्स कौन खाता है, goat, cow and goat, cow, plant और कौन खाता है, गोट खाती है, काउ खाती है, और डायनासोर, हर्बीवर्स, जो से हर्बीवर्स डायनासोर्स होते हैं वो प्लांट्स खाते हैं। चलिए थोड़ी सी एग्जांपल डिफ़िकल्ट हो गई है, तो प्लांट्स ईटिंग में गोट, काउ, गोट, चलें ये मैं बाद में लिखती हूँ। ईट टाइगर, ओ जिराफ, जिराफ भी तो मतलब ग्रास वगैरह ही खाता है। एक है टाइगर, लॉइन और and the third is tiger, lion, dinosaur, saur, ठीक है। अच्छा, अब आपने बिल्कुल उसी तरह दो बनाने, blocks, plants, animal, oh sorry meat. इधर आपने सारे काउ, गोट, जिराफ, टाइगर, और अंदर सिर्फ वो लिखने हैं जो क्या खाते हैं, प्लांट्स, जैसे काउ, गोट, ठीक है। और इधर भी सेम वैसे ही होगा। अच्छा, अब इसके 3 क्वेश्चन मैंने आपको समझा दिए, 1, 2 एंड 3। अच्छा, 2 मैं आप पर छोड़ सकती हूँ कि आप लोग कर लेंगे, उम्मीद है आप लोग ये सॉल्व कर ही लेंगे, ठीक है। नेक्स्ट है 4 famous Pakistani people and 4 famous British people. हाँ जी, कोई से भी 4 फेमस पाकिस्तानी लिख लें, कोई से भी 4 फेमस ब्रिटिश लिखकर एक टेबल बना लें और फिर वेन डायग्राम आपने बनानी है। 5 cities in Sindh and 5 cities in Punjab. हाँ जी, सिटीज़ कहा है, प्रोविंसेस नहीं कहा, ठीक है। तो आपने सिटीज़ ही लिखने हैं, जैसे पंजाब की सिटीज़ होंगे लाहौर, मुल्तान, लाहौर है, मुल्तान है, पिंडी है, ठीक है, ये सिटीज़ हैं। और सिंध के है सखर, कोटरी, हैदराबाद, ठीक है, ये सिटीज़ हैं। आपने ये लिख कर और इनकी एक वेन डायग्राम बनानी है। उम्मीद है आप लोग को समझ आई होगी। अगर कुछ समझ ना आए तो आप लोगों ने मुझे कमेंट करके बताना है, मैं आपको वो क्वेश्चन जो समझ नहीं आए उनको दोबारा सॉल्व करके बताऊंगी, ठीक है, नंबर 1। और नंबर 2 कि इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, ठीक है। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।